तो कैसे हो आप लोग आप से बच्चे होगे और आज मैं बताऊंगे मेरे अंटी की जटपट सी कोबी की भाजी की रेसिपी तो चलिए देखते हैं वो कैसे बनाते हैं लेट्स गो असलाम अलेकों मेरा नाम में सैदा सोलकर आज मैं आपको कोबी की रेसिपी बताने वाली मेरे इस्टाइल में चलो देखते हैं कैसे बनाते हैं कोबी पाव किलो है और दो चम्मज डाल है जिसको मैंने दो घंटा भीगने दाली थी और एक कांदा है एक छोटा टमाटर है ज्यादा मसाले नहीं जाएंगे उसमें दो हरी मिर्ची है हल्डी है नहमक है अपने टैस के हिसाब से और यह जीरा है बस ज्यादा मसाले नहीं ज हो सकते नहीं हो सकते तो इसके लिए दो घंटा या फिर एक अपने को टैयंग तो पंदरा मिट भी फिगने दाल सकते प्यर इसको दो के वाच करके दो-तीन पानी से साधे पानी में भी 10-15 मिट रखने का और फिर ऐसा ऐसा क्टने का इस ते हुमार हिसाब से बारी काटो इसमें हम 2 टेपल स्पुन ऑईल डाल देंगे, दो चम्मच, तेल जैसे गरम होता है उसमें हम जीरा डाल देंगे एक चम्मच, जीरा थोड़ा गरम हो चाएगा जो हमने प्यास काटके रखी थी वो डाल देंगे, प्यास को अच्छी तरह से हम भून लेंगे, जादा नहीं भूनना है एक दम, अब इसमें हम टमाटर दाल देंगे, प्यास अलका सा हो किया, अब इसमें टमाटर और मिर्ची दाल देंगे, अब इसको अच्छी तरह से भून लेंगे, इसके बाद हम दाल देंगे, अब जो हल्दी लिका लेती और नमक, हल्दी थी आदा चमच और नमक अपने स्वादनु साल, अब इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से, थोड़ा टाइंगे, अब देखिए, जो कोबी हमने काट कर रख दी थी वो दाल देंगे, अच्छे से, इसे फैला लेनी है कि कांदा जलना जाए नीचे वाला, अच्छे से फैला देगे, जो ताल भीगो कर रखीती है, वो दाल देगे, उपर ही दालेगे, बाद में जब तक नीचे का मसाला पक नहीं जाता है, तब तक इसे हिलाएगे नहीं हम, और इसमें बहुत ही कम मसाले जाते है, जैसे हल्दी और नमक में बाद मीके जाता है, जादा कुछ नहीं जाता है, तेज के लिये हम मिर्ची याल डैते हैं, उब तक भीज़ते हैं, अब नहीं जाते हैं, अब विसुमचे हम पकना रखें, यह देखिए, अब पिझगे, ऑब यसे खरनेे, अफुर्चते हैं, अच्छी से मिक्स कर लेन मिक्स करके हम थोड़ा टाइम और इसे पकने दे देंगे भाप पर यूदी कि हमारी बन के रेडी हो गई थोड़े थोड़े टाइम सब इसे मिक्स करते रहेगे इसमें परेशान मत अगर अगर जाती साई इसो समीधा जाती दाल टे मैं कि अबस इसको बन करके रखकत बन करके यह देखिया हमारी कोबी की भाजी बनकर त्यार हो गई है बहुत ही इजी है बहुत ही जटपड बनने वाली है इसमें दाल एड़ हो गई है इसलिए बहुत अच्छी लग रही है यह बहुत टेस्टी भी लगती है अब कोबी की भाजी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब कीजिए और बैल आइकन को ज़रूर दबा देजे मेरे नेक्स नोटिफिकिशन का वेट गीजे तो चलते हैं फिर लाहाफिस फूट तड़का वी लॉक्स